Shri Vikas Jakhar, सहायक कमांडेंट केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल एवं मोहम्मद रियाज आलम अंसारी, उप निरीक्षक जीडी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। तेईस नवंबर दो हज़ार सोलह को झारखंड के लातेहार जिले के छिपादोहर के जंगली क्षेत्र में सशस्त्र माओवादियों का पीछा करते हुए दो सौ नौ कोबरा का स्काउट दल, जिसका नेतृत्व sub inspector G D Mohammad Riyaz Alam Ansari कर रहे थे, पर कोयल नदी के किनारे माओवादियों ने गोलियों की बौछार कर दी। S I G D Mohammad Riyaz Alam Ansari और उनकी साथी टुकड़ी ने तुरंत जवाबी कार्रवाई की। किसी भी खतरे की परवाह किए बिना श्री विकास जाखड़ सहायक कमांडेंट के नेतृत्व में बहादुर सिपाही अपने स्काउट दल की सहायता के लिए माओवादियों की ओर बढ़े और एक आक्रामक मुठभेड़ शुरू कर दी। एस I Mohammad Riyaz Alam Ansari ने अपने स्काउट दल के साथ माओवादियों पर हमला कर उन्हें पीछे लौटने पर मजबूर कर दिया। तभी छिपे माओवादियों द्वारा उन पर भीषण गोलीबारी हुई। इस करो या मरो की स्थिति में श्री विकास जाखड़ ने अपने बहादुर कमांडो के साथ माओवादियों के खिलाफ एक तेज जवाबी गोलीबारी शुरू कर दी। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद रियाज आलम अंसारी ने अपने स्काउट के साथ पीछे हटते हुए माओवादियों पर सामने से गोलीबारी जारी रखी। सैन्य बलों की इस निर्भीक कार्रवाई से माओवादियों को अपनी जगह छोड़नी पड़ी। मुठभेड़ स्थल की गहन तलाशी से छह लाशें बरामद हुई। इस प्रकार श्री विकास जाखड़ सहायक कमांडेंट और sub inspector G D Mohammad Riyaz Alam Ansari ने ऑपरेशन के दौरान अपने जीवन को दांव पर लगाते हुए अद्भुत नेतृत्व क्षमता, दृढ़ता, साहस तथा कर्तव्य निर्वहन के प्रति निस्वार्थ समर्पण का परिचय दिया। श्री विकास जाखड़। मोहम्मद रियाज आलम अंसारी।